कोलारस में किसान अंदोलन से जुड़े सायूक्त किसान मोर्चा ने आज अपनी मांगो को लेकर कोलारस कस्वे में ट्रैक्टर मार्श निकाला लेकिन पुलिस के दखल और स्टीम के ओर से खुद ग्यापन ना लेने आने पर से भड़के किसानों ने जगतपुर तिराहे पर धरना देते हुए सड़क को जाम कर दिया किसानों की मांग थी किसान सड़क से हटकर आगरा मुंबई फोरलेन हाईवे को जाम कर देंगे हाला कि धरनाओ और सड़क जाम की सूछना मिलते ही कोलारस स्टीम मौके पर पहुँच कर किसान नेताओ से मिले और इनकी मांगों का ग्यापन लिया तब कहीं जाकर किसान सड़क से हटने को राजी हुए जानकावी के मुताबिक आज कोलारस कस्बे की अनाजमंडी से किसान आंदोलन से जुड़े किसानों को ट्रैक्टर मार्च निकालने के बाद MSP और किसानों की आन्य समस्याओं के संदर्ब में राश्टुपती और राजपाल ने नाम स्ट्यम को ग्यापन सौपना था फ्रैक्टर मार्च की शुरवात कोलारस के अनाजमंडी से हुई थी इसी दौरान रास्ते में किसानों के ट्रैक्टरों कोलारस पुलिस ने रोग दिया किसानों का कहना था कि रैली के शोयवात में ही पुलिस को अफ़कत करा दिया गया था इसके बावजूद पुलिस ने रैली की परिमिशन की मांग पुलिस को दी कुलावस से शाकिर खान की रिपोर्ट हमारे दौरा जो है MSP की डिपांड को लेकर कि हैं कि सानी की मांगों को लेकर के अलग-अलग विस्यों Kita तो लोगों के नाम से घ्यापन देने वाले है कि लिएbed मुझूद नहीं मिलते हैं तो निश्यद हम फोर लेन को जाम करेंगे क्योंकि हमने जब 6 तारिक को पर्मीशन ली हुई है हैं साथ से और 11 तारिक की इनको सूचना दी हुई है कि किसान ट्रेक्टर मार्च के दौरा आपके दर्वाजे आएगा आपको ग्यापन देगा तब क्या स्टियम की जिम्मेदारी नहीं है कि वह आप यहां हमें मौके पर मौजूद बिलते हैं हम सारे किसान एस्टियम साथ को ग्यापन दे रहें आएं जिसमें तैसिलार साब ने ये कह दिया है तो हम सारे टेक्टरों को लेके फुर लाइन जान करने जा रहा है